तो आज आपके साथ बहुत ही डिलिशेस चिकन चिली ड्राइ विद एक फ्राइड राइस की रेसिपी शेयर करने वने और इस तरीके से आप बनाएंगे यह कॉंबिनेशन बहुत ही टेस्टी लगेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो अभी हमाई पर मुझूद है वन केजी चिकन थाइ बॉलनेस और इसे हमने लंबी और क्यूब शेप में कट कर लिए तो सबसे पहले इसमें हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर एड़ करेंगे और इसी के साथ वन टी स्पून वाइड पेपर एंड सॉल्ट हाफ टेबल स्पू इसी फ्राइपन में हम तीन चमच ऑईल के रहने देंगे और इसमें एक टी स्पून अधर क्लसन पेस्ट का शामिल करेंगे इसे जादा देर फ्राइड नहीं करेंगे कोई 10 से 15 सेकंड देन हम इसमें हरी मिर्ची याइड कर देंगे जूलियन स्टाइल में कटी वी अभी हम साथ से आठ हरी मिर्चों का इस्तमाल करें और इसी के साथ थोड़ा सा बरी कटावा अदरग भी शामिल करेंगे थोड़ा सा साटे करने के बाद जो चिकन को हमने शैलो फ्राइ किया था वो इसमें शामिल करेंगे और इसकी एक मिनट के लिए मसीद भुनाई कर लेंगे अब इसमें थोड़ा सा वाइट पेपर, हाफ टीस्पून ब्लैक पेपर और सॉल्ट आप अपने टेस्ट के मताबिक इसमें एड़ कर सकते हैं क्योंके सोया सॉस का भी अपना स्रॉंग फ्लेवर होता है अब इसमें मजीद फ्लेवर देने के लिए हमारे पास एक छोटी प फ्राइट राइस की तरफ जिसके लिए हम एक कडाही लेंगे तीन खाने के चमच ऑईल के ऑईल अच्छे से गरम होजे इसमें दो फेंटे वे अंडे शामिल कर देंगे अंडों को हमने थोड़ा स्क्रैंबल कर लेने और इसी के साथ हम वेजिस भी एड़ कर देंगे छोट जुकोल कैनेडा, एहमद गुजरावाला और सलीम जर्मनी से अब इसमें एड़ करेंगे एक अब जितने पकेवे बॉइल वाइट राइस अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा हैरी प्यास भी एड़ करतेंगे और वन टीश्पून लसन पाउडर अच्छे से मिक्स करके हाई फ्लेम पे इन्हें पका लेंगे चेक तेस आउट गाइस अपने एक फ्राइट राइस भी रेडी है तो जैसा कि आपको पता है टाइम हुआ चाता है प्लेटे ले आओ और ये गर्मा गर्म कॉंबिनेशन ले जाओ वीडियो पसंद आती है मस लाइक और शे कि आती है तो